आज का मेरा ये वीडियो बहुत ही कमाल का होने वाला है। यकीन मानिए शॉपिंग बैग का इतना बेहतरीन reuse आपने पहले कभी नहीं देखा होगा।
और जैसे जैसे आप लोगों का भरोसा मेरे प्रति बढ़ते जा रहा है, मैं पहले से अधिक मेहनत कर रही हूँ, मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ती जा रही है।
और हर रोज़ एक नया चैलेंज, एक बेहतरीन reuse आप लोगों के सामने लेकर के आती हूँ। तो आज का मेरा ये चैलेंज बहुत ही कमाल का होने वाला है। इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए मैंने यूज़ किया है अपनी इस फटी हुई ड्रेस को और एक पुरानी शॉपिंग बैग को। मेरा ये जो प्रोजेक्ट है वो हर घर में काम आएगा ही आएगा।
ग्रो अप योर लाइफ में आप सबको श्वेता का प्यार भरा नमस्कार। मैंने अपने यूट्यूब की शुरुआत पाँच सब्सक्राइबर से किए थे और वो पाँचों के पाँच मैंने खुद किए थे। आज मेरी फैमिली पाँच हज़ार से भी अधिक की हो चुकी है।
तो सबसे पहले मैं इस प्रोजेक्ट के लिए अपने सूट को यूज़ कर रही हूँ। इसके पीछे वाले पार्ट को मैंने टेबल रनर बनाने में यूज़ किया था, जिसे आप लोगों ने बेहद पसंद किया था। तो हमेशा की तरह मेरा पहला स्टेप है इस कपड़े को बिल्कुल सीधा कर लेना। तो यहाँ मैं इस कपड़े पे आयरन करके इसको बिल्कुल सीधा कर रही हूँ। मेरा दूसरा स्टेप है इस कपड़े के उन यूजलेस पार्ट्स को हटाना जिनकी सिलाई ना तो उधेरी जा सकती है ना ही वो खुल सकते हैं। तो देखिए इस जगह मैं कटिंग करके सारे पार्ट को अलग कर रही हूँ। मेरे पास इस कुर्ती के बस इतने ही कपड़े बचे हुए हैं। इसके लेस को किसी और प्रोजेक्ट में यूज़ करूंगी। तो यहाँ पे देखिए लेस की कटिंग कर देने के बाद मैंने दो दो इंच लंबे छोटे जैसे भी स्ट्रिप्स निकल सके पूरे सूट से मैंने दो दो इंच के स्ट्रिप्स को निकाला। यहाँ पे मैंने स्केल से पूरे में लाइनें लगा ली। स्केल से लाइनें लगाने के बाद उसकी कटिंग करना भी आसान होता है और जो कटिंग होती है वो बिल्कुल सीधी आती है। फ्रेंड्स, ज्ञान हमेशा ज्ञान होता है, चाहे वो किसी भी फील्ड में किसी भी क्षेत्र में क्यों ना हो। नॉलेज चाहे वो सिलाई कढ़ाई की हो चाहे पढ़ाई लिखाई की हो, नॉलेज हमेशा अपने साथ एक सेल्फ कॉन्फिडेंस, एक आत्मसम्मान लेकर के आता है। अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ बचे हुए समय में खुद के लिए थोड़ा वक्त निकालें, उन चीज़ों को करें जिसे आप करना चाहते हैं। बातें करते करते यहाँ पे हमारी स्ट्रिप्स की कटिंग हो गई कंप्लीट। बारी आती है शॉपिंग बैग की। तो सबसे पहले मैं इसे प्रेस कर रही हूँ। ये बिल्कुल छोटे छोटे से स्टेप है, लेकिन इस स्टेप को करना ज़रूरी है। अब इसे उल्टी तरफ से पलटने के बाद इस जगह पे जो इसकी सिलाइयाँ हैं उसे मैं खोल रही हूँ।
हम जब कभी भी मार्केट जाते हैं तो किसी भी दुकान में या मॉल में इस तरह के बैग्स जो है वो हमें मिल ही जाते हैं।
पूरी सिलाई को खोल देने के बाद इसके हैंडल्स को भी मैं कट करके हटा रही हूँ। दोनों तरफ से जब हम सिलाइयों को खोल देते हैं तो कैरी बैग का ये वाला पार्ट हमें मिलता है। मैं अपनी वीडियो में एक एक स्टेप को फॉलो करती हूँ ताकि जो बिगनर्स हैं वो भी इसे समझ सके और उन्हें बनाने की इच्छा है तो वो ज़रूर बना पाए। अब इसे फोल्ड करने के बाद दो बराबर भागों में इसकी कटिंग कर देते हैं।
इसके बाद दोनों कपड़ों को आपस में रखते हुए इसे एक तिरछा शेप देंगे, यानी ऊपर से दो इंच छोड़ते हुए लंबी लाइनें खींचेंगे। ये एक बेहतरीन organizer बनने वाला है जिसका हम मल्टीपल यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यदि मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। इस तरह की ढेरों वीडियोस मेरे चैनल पे अवेलेबल है।
इस थैले की एक पार्ट को हटा करके इसकी दूसरे पार्ट की हम कटिंग करने वाले हैं।
मैंने लंबाई में बिल्कुल इस तरीके से कपड़े को आपस में फोल्ड कर दिया। के बाद ऊपर यहाँ से इसकी कटिंग करेंगे। मैं थोड़ा कैमरा आप लोगों को क्लोज करके दिखाती हूँ। इस जगह से मैंने बीच में से फोल्ड किया था, वहाँ देखिए पाँच इंच पर मैंने निशान लगाया। यदि आपका कैरी बैग बड़ा है तो पाँच इंच की जगह इसे आठ, नौ जितने भी आपकी मर्ज़ी हो उतने इंच पे आप इसे निशान लगा करके कटिंग कर सकते हैं। इस जगह पे देखिए पाँच इंच पे निशान लगाने के बाद हमें इस तरीके की एक लाइन ड्रॉ करनी है। लाइन है ये हल्का कर्व होते हुए ऊपर कॉर्नर तक जा रही है। बिल्कुल ही सिंपल तरीके से ये लाइन ड्रॉ हो जा रही है। अब मैं इसकी कटिंग करने वाली हूँ। कटिंग करने से पहले मैंने इसे थोड़ा सा स्ट्रेट कर दिया और बिल्कुल ही सिंपल तरीके से हमने जो लाइनें ड्रॉ की थी उस पर कटिंग कर देनी है। कटिंग करने के बाद हमें इस तरह का एक शेप मिल जाता है। कटिंग करने के बाद इसके ऊपर वाला जो ये भाग है इसे भी हम यूज़ करेंगे। मेरे पास ये बुकरम पड़ा हुआ है तो मैं इसे यूज़ कर रही हूँ। इसके जगह पे किसी कपड़े को, फोम को कुछ भी यूज़ किया जा सकता है, ये ऑप्शनल है। तो सबसे पहले मैं बुकरम पे रख के इसकी कटिंग कर रही हूँ। थोड़ा और मज़बूत बनाने के लिए लाइनिंग के लिए मैंने अपनी इस पुरानी नाइटी को यूज़ किया है। बिल्कुल छोटे छोटे और बहुत ही आसान स्टेप्स के साथ हम अपने इस organizer को तैयार कर रहे हैं। किसी भी चीज़ में हम लाइनिंग को लगा देते हैं तो उसकी जो मजबूती है वो काफ़ी बढ़ जाती है। लाइनिंग को लगाने के लिए हम किसी भी पुराने कपड़े का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने जो अपनी रेड वाली सूट से दो दो इंच की पट्टियाँ काटी थी, उन पट्टियों को इस तरीके से पूरे में पाइपिंग की तरह लगाऊँगी। देखिए एक तरफ़ से सिलाई करने के बाद ये दूसरी तरफ़ से इस तरीके से फोल्ड कर देते हैं। इसके बाद आप चाहें तो सुइयों से टाँके लगा लें। पाइपिंग लगाने का भी बहुत ही सिंपल सा मेथड है। देखिए इस तरीके से मैं लाल वाली पट्टियों को रखते हुए इसके किनारों पे थोड़ा थोड़ा एडजस्ट करते हुए पूरे में सिलाई लगा रही हूँ।
जो
पट्टियाँ हैं इसे खींचना नहीं है, बिल्कुल ही सिंपल तरीके से इसमें सिलाई लगा देनी है। यहाँ पर हो गई हमारी सिलाई कंप्लीट और ये बस ऊपर में भी उसी तरीके से पट्टियों को लगा देंगे।
अब
देखिए मैंने जो शॉपिंग बैग की कटिंग की थी उसके नीचे इस बुकरम को रखते हुए इसकी कटिंग कर लूँगी। ये जो बुकरम है वो ऑप्शनल है, इसकी जगह पे यदि हम फोम सीट को यूज़ करेंगे तो वो और भी खूबसूरत लगेगा, लेकिन मेरे पास में भी फोम सीट अवेलेबल नहीं है, इसलिए मैं बुकरम को यूज़ कर रही हूँ। फ्रंट और बैक दोनों साइड पे मैंने बुकरम की कटिंग कर ली। देखिए इस तरीके से दिख रहा है। लाइनिंग लगाने के लिए मैंने अपनी इसी पुरानी नाइटी को यूज़ किया है। यहाँ देखिए बीच में बुकरम है, नीचे नाइटी है और ऊपर जो है वो हमारा कपड़ा है। सिलने से पहले इसे पिन से सिक्योर कर रही हूँ ताकि ये सिलाई करते समय हिले नहीं।
बिल्कुल छोटे छोटे से ऐसे स्टेप्स होते हैं जिन्हें मैं ना भी शेयर करूँ तो चल सकता है, लेकिन इन्हीं छोटे छोटे एफर्ट्स, इन्हीं छोटे छोटे कामों की वजह से हमारी जो फिनिशिंग होती है वो बहुत अच्छी आती है। और यही जो छोटी छोटी बारीकियाँ होती हैं, यही छोटे छोटे जो स्टेप्स होते हैं वो हमारे काम को बेहतर से बेहतरीन बनाता है। दुनिया के किसी भी काम को करने के लिए बस यही छोटे छोटे जो रूल्स होते हैं, छोटे छोटे नियम होते हैं, वो हमें फॉलो करने पड़ते हैं। और न जाने कब हम उन चीज़ों में महारत हासिल कर लेते हैं, उन चीज़ों को सीख जाते हैं। फ्रेंड्स, अभी तक आप मेरी वीडियो में बने हुए हैं, इसका मतलब आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है, तो आप जाने से पहले मेरी वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ओल्ड क्लॉथ reuse ideas और ढेर सारे वीडियोस मैंने अपने चैनल पे अपलोड कर रखे हैं, एक बार मेरे चैनल का विज़िट ज़रूर करें। और आपसे बातें करते करते मैंने इसके फ्रंट और बैक साइड में दोनों में अस्तर और बुकरम को अटैच कर लिया। देखिए, अटैच करने के बाद ये कुछ इस तरीके का दिखेगा। दोनों कपड़ों को मिलाने के बाद एक बहुत ही बहुत ही कमाल का orgnizer बनने वाला है, इसलिए मेरी वीडियो में बने ज़रूर रहिएगा। अब यहाँ पर देखिए, हमने जो दो दो इंच की पट्टियाँ काटी थी उसका हम फ्रिल बनाएंगे। इस फ्रिल को बनाना भी बहुत ही आसान है, मैंने अपनी बहुत सारी वीडियो में ऑलरेडी बता रखी है, फिर भी बिगनर्स के लिए थोड़ा सा मैं बता देती हूँ कि जो पट्टियाँ हैं उसको इस तरीके से सुई से टाँके लगाते जाएंगे। इसकी एक साइड में इस तरीके से हम टाँके लगाते जाएंगे और दूसरी साइड में यानी इसके नीचे वाले साइड में मैंने मोड़ करके पतली सी सिलाई लगा रखी है। आप फ्रिल बड़ी रखना चाहते हैं तो बड़े बड़े टाँके लगाएं और छोटी रखना चाहते हैं तो छोटी छोटी चुन्नटें बनाएं। पूरे में इस तरीके से टाँके लगाने के बाद जब हम एक तरफ से थ्रेड को खींचते हैं तो देखिए हमारा फ्रिल जो है इस तरीके से बनने लगता है। किसी भी प्रोजेक्ट में जब हम फ्रिल को अटैच करते हैं तो उसकी जो यूनिकनेस है, उसकी जो खूबसूरती है वो बढ़ जाती है। फ्रिल से जो फ्लावर बनता है वो भी बड़ा खूबसूरत सा बनता है। यदि आप लोगों को सीखना होगा तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। बिल्कुल सिंपल से cushion cover या पिलो कवर में भी इस तरह के फ्रिल को हम अटैच कर सकते हैं। फ्रिल को कपड़े के उल्टी साइड लगा देंगे और यहाँ पे सिलाई करने के बाद इसको हम पलट देते हैं इस तरीके से चुन्नटों को एडजस्ट करते हुए, और पूरे में इस तरीके से फ्रील को अटैच करेंगे। फ्रील को अटैच करते समय जो थ्रेड है उसे खींचते जाएंगे और फ्रील को एडजस्ट करते जाएंगे। यहाँ मैंने फ्रील को कपड़े के उल्टी तरफ अटैच किया है। अब देखिए सिलाई हो जाने के बाद फ्रील को इस तरीके से आगे की तरफ करते हुए इस जगह पे सिलाई चला देंगे। फ्रील को आगे की तरफ करते हुए यानी कि आगे की तरफ पलट करके बिल्कुल किनारों में मैंने सिलाई चलाई है। फ्रील को अटैच करने के बाद इस तरीके से कपड़े को बिल्कुल बीच से मोड़ते हुए हमने जो इस तरह की पॉकेट को तैयार किया था इस जगह पे अटैच करते हैं। बिल्कुल छोटा सा मेथड, लेकिन हम इस तरीके से यदि सिलाई करते हैं तो सिलाई बहुत ही अच्छी आएगी, बीच में आएगी, कहीं हिलेगी नहीं। अब हम कपड़े के दोनों भाग को यानी ऊपर वाले भाग और नीचे वाले भाग को आपस में अटैच कर देंगे। अटैच करने के बाद इसके भी किनारों पर हम पाइपिंग लगा लेंगे। लेकिन पाइपिंग लगाने से पहले मैं यहाँ इन्हें पिन से सिक्योर कर लूँगी ताकि ये सिलने में हिले नहीं। अब मुझे पूरे में पाइपिंग लगानी है तो पाइपिंग लगाने से पहले मैंने एक्स्ट्रा कपड़े की कटाई कर दी।
नीचे मैं इस तरीके से चौड़ी पट्टी की पाइपिंग लगाऊँगी और दोनों साइड में पतली पतली पाइपिंग लगाने वाली हूँ। नीचे चूँकि हमें लंबी ही पाइपिंग डालनी है तो देखिए इसके पहले मैंने इस पूरी तरीके से प्रेस कर लिया। प्रेस करने के बाद मेरी पाइपिंग बिल्कुल सीधी आएगी।
इस तरह से
मैंने सभी जगह पे इस पाइपिंग को अटैच कर दिया। ये जो organizer है वो बहुत सारे काम में आने वाला है। मैं उन सब के यूजेस भी आप लोगों को बताने वाली हूँ, तो वीडियो में बने ज़रूर रहिएगा।
और ये देखिए
ऊपर में इस जगह पे मैंने लूप को अटैच कर दिया और कहते हैं ना मेहनत का फल हमेशा मीठा होता है, तो आज मेरी मेहनत का फल भी मीठा हुआ है। मैं इसके फाइनल लुक को आप लोगों के साथ में शेयर करने जा रही हूँ। इसका सबसे पहला और बेहतरीन इस्तेमाल यह है कि इस तरीके से हम इसे दरवाजे के पीछे हैंग करके रख सकते हैं।
है।
पर हम हैंकी, गंजी, बच्चों के स्कूल बेल्ट, सॉक्स आदि छोटी-छोटी चीज़ों को रख सकते हैं। जो हमारे पास कपड़े सुखाने वाले पिन होते हैं उसके लिए भी ये एक बहुत ही अच्छा organizer बन सकता है। किचन में इसे पॉलीथिन बैग की तरह भी यूज़ किया जा सकता है। ये इतना खूबसूरत है कि इसे हम अपने लिविंग रूम में भी एज अ organizer यूज़ कर सकते हैं। मैं इसे अपने अलमीरा में रखूँगी जहाँ मैं छोटे-छोटे पेपर्स और पर्स वगैरह रखने के लिए इसका इस्तेमाल करूँगी। तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ अलग चैलेंज के साथ।